तो फ्रेंड्स, आज मैं पहली बार जो मेरा cooling system farm का बना लिया और एक बार आपको पूरी इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूँ। इस तरीके से ये जो cooling system मैंने बनाया और इसको आप भी आराम से बना सकते हो, इसके लिए बहुत खर्चा नहीं है। 2000 चिक्स के मानिएगा तो 2000 रुपया ज़्यादा से ज़्यादा खर्चा होगा। तो दोस्त चलिए वीडियो स्टार्ट करता हूँ और वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर मेरे चैनल पर कोई नया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जाके ऐसे ही वीडियो मैं हर रोज़ देता रहता हूँ के पास पहुँचे। और वीडियो अच्छा लगने पर प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जाके हर poultry फार्मर को मेरा सूचना मिल सके, उसका लाभ हो सके। तो फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो पे ये बताने वाला हूँ कि किस तरह से बहुत ही लो कॉस्ट में हम फार्म के लिए एक cooling पैड बना सकते हैं। जैसे जैसे गर्मी का टाइम आता है, फार्म को कूल करने के लिए हम लोग को बहुत कुछ सोचना पड़ता है, बहुत कुछ करना पड़ता है। तो उसके लिए दोस्त आपको पहले ये जो पाइप है, मतलब पीवीसी पाइप है, इसको लेना है। इसका छः रुपया करके जो फुट है ये मिला, तो ये बहुत ही लो कॉस्ट है। और इसके साथ जो औजार लगेगा, जो पार्ट्स लगेगा, वो तो आपको पता है कि पाइपलाइन को करने के लिए। फ्रेंड्स, इस तरह से जो पाइपलाइन है एक एक करके आप उसको जोड़ लीजिए।
ये जो देख पा रहे हैं कैप, इसको पूरी तरीके से गाम दे के चिपका दीजिए, पूरा सील टाइट कर दीजिए, जाके पानी इधर उधर गिरे ना। पूरी जो पाइपलाइन है उसको एक एक करके आप इसको जोड़ते जाइए गाम देके, जाके पानी का जो लीकेज है वो एकदम कम से कम हो।
बाहर में तो ऑलरेडी पाइप बिछाने का काम हो गया और ये जो लाइन है ये आ रहा है फार्म के अंदर और जो मेन टांकी का कनेक्शन है उसके साथ इसको ऐड करने वाला हूँ, जाके इसका जो पानी है ये फ्लो बाहर तक जाए। तो फ्रेंड्स, यहाँ का जो काम था वो कंप्लीट हो गया। आप देख पा रहे हैं जो मेन लाइन है उसमें से मैं डिवाइड करके थोड़ा सा पानी बाहर लेके जा रहा हूँ। और यहाँ पे एक ये जो गेट है इसको लगाना चाहिए, क्योंकि जिस हिसाब से हमको पानी लगेगा उस हिसाब से हम जाके जो पानी का लेवल है उसको बढ़ा पाए, कमा पाए। दोस्त, यहाँ पे जो गेट लगाना काम था वो ऑलरेडी हो गया और मैं आपको यही रिक्वेस्ट करूँगा कि पाइपलाइन का अगर आप काम कर रहे हो तो पाइपलाइन का जो ज्वाइन है उसको अच्छी तरीके से ज्वाइन कीजिए, वरना पानी टपकेगा। मतलब दिन ब दिन ऐसे पानी गिरता रहेगा तो बहुत परेशानी के बाद बाद में आ सकता है। तो अभी चलिए बाहर और मैं आपको बाहर जाके दिखाता हूँ कि क्या क्या काम बाहर में बाकी है। आपको बता दिया कि फार्म के अंदर जो काम था वो ख़त्म हो गया और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि पानी ऑलरेडी आ रहा है। तो दोस्त अभी चलिए मैं आपको दिखाता हूँ ये जो पानी बाहर आ रहा है इसके बाद हम लोग को क्या करना चाहिए जाके चिक्स में ज़्यादा से ज़्यादा ठंडक मिले। तो फ्रेंड्स अभी क्या करना है, ये जो पाइप है ये पाइपलाइन पे आपको इस तरह से एक एक करके छेद करना है, मतलब थोड़ा गैप देके, मतलब ऐसा नहीं कि एकदम नज़दीक कर दिया आपने।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे पूरी इंतज़ाम कर लिया गया है और ये जो आप देख पा रहे हैं कि पाइप का जो एंडिंग है, इसको मैं अभी यहाँ पे जोड़ने वाला हूँ इसके साथ, मतलब जो पानी का फ्लो आएगा ये पाइप के अंदर घुसेगा और जो छोटा-छोटा छेद मैंने ऑलरेडी बना दिया उससे पानी निकलेगा। तो फ्रेंड्स अभी जो काम बचा है, ये जो पाइपलाइन है आप देख पा रहे हैं कि लंबा करके यहाँ पे टाइट किया जा रहा है रस्सी से, क्योंकि जैसे इसमें पानी आएगा जाके ये पाइप टूट के नीचे ना गिर जाए। और यहाँ पे जैसे कि आप सभी को पता है ऑलरेडी मैंने छेद कर दिया, तो वहाँ से पानी गिर के ये जो पर्दा है, पर्दा को मैं यहाँ पे लगाने वाला हूँ। तो पर्दा भीग के जो गर्म हवा दक्षिण दिशा से आएगा वो ठंड होके अंदर जाएगा। तो फ्रेंड्स चलिए काम क्या हुआ एक बार चेक कर लेते। पूरा रेडी हो गया, अभी जस्ट टेन परसेंट काम ही बाकी है। इसको मैं घुरा के ऑन कर देता हूँ और जैसे ही ऑन कर दिया बाहर जाके एक बार देखते हैं क्या हो रहा है। तो फ्रेंड्स जैसे ही वहाँ पे मैं जो नल है उसको ऑन कर दिया और आप देख पा रहे हैं कि किस तरह से बारिश हो रहा है और ये जो पानी गिर रहा है, ये पानी में ये जो जूट का पर्दा है ये पूरा भीग जाएगा। जैसे जैसे आपको लगेगा, मतलब पूरा दिन नहीं, मान लीजिए कि ये पर्दा को एक बार ऑन करके आपने भिगो दिया, जैसे ही वो सूख जाएगा फिर से दस मिनट उसको ऑन करके उसको भिगो दीजिएगा। तो इससे क्या हो जाएगा, जो पर्दा में जो पानी रह रहा है, गर्म हवा अंदर में घुसेगा, वो ठंड होके अंदर घुसेगा। और तो फ्रेंड्स cooling system का जो टोटल काम था हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो गया। और इस तरह से ये जो पाइप है आप देख पा रहे हैं, ये जो अंदर में गया है ये पाइप है और उसके साथ लिपट के ये जो जूट का पर्दा है इसको दे दिया गया है, जाके पाइप से जो पानी आए वो जाके ये जो जूट का पर्दा है इससे होके नीचे गिरे, जाके ये जूट का पर्दा है पूरा भीग जाए। तो फ्रेंड्स ये देख लीजिए कि किस तरह से ये काम कर रहा है। और जैसे मैं अंदर में जो मेरा नल है उसको ऑन कर दिया तो यहाँ पे जो छेद है इससे पानी पर्दा इसको होके नीचे गिर रहा है, तो इससे जो जूट का पर्दा पूरा भीग जा रहा है। और एकदम दस पंद्रह मिनट ऐसे ही अगर आप चलाओगे तो ये जो पूरा जूट का पर्दा भीग जाएगा। तब दस पंद्रह मिनट होने के बाद आप बंद भी कर सकते हो इसको, या तो फिर दोपहर के टाइम में ऑन करके भी रख सकते हो। और ये जो पानी नीचे गिर रहा है आप देख पा रहे हैं थोड़ा सा वेस्टेज हो रहा है, तो वो जो नल है उसको थोड़ा सा एडजस्ट कर दीजिए, उसको टाइट कर दीजिए, जाके पानी ज़्यादा ना गिरे मिट्टी में, जाके जो पानी आए वो जूट का पर्दा में ही वो सूख जाए। तो इस तरह से ये काम हो रहा है। और अंदर में जो टेम्परेचर है बहुत हद तक कम जाएगा, क्योंकि अभी जो लू चल रहा है तो वो जैसे ही ये जूट का पर्दे के साथ टच होके अंदर जाएगा तो तुरंत ठंड हो जाएगा। तो दोस्त इसी के साथ समाप्त करता हूँ ये वाला वीडियो। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पे कोई नया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जाके हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। जय हिंद।